सथ्यों नवसकार कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं कम्पिटेशन कम्यूंटी के इस आनलाइन एजुकेशनल प्रिट्थॉम पर जहां हम क्या पढ़ रहे हैं मद्ध प्रदेश प्रारंभिक परिच्छा का क्रेस कोर्स के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं के जो भी टॉपिक हैं हमारे जो MPPSC Prilims Examination के उनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं और आप हमारे शाथ क्या पर रहे हैं Unit 10 जिसमें संबैधानिक आयोग, संबिधिक आयोग और सलाहकारी आयोगों के बारे में चर्चा की गई है साथियो हमने इसके पहले की क्लास में पढ़ा था राष्टी अनसूचित जाती राष्टी अनसूचित जनजाती आयोग तथा साथ में हमने मध्यप्रदेश का जो अनसूचित जाती और जनजात आयोग है उसको भी हमने कभर किया था आज हम उसी के MCQ के तहट ये चर्चा करेंगे, ये हम देखेंगे कि जो हमने क्लास में पढ़ा, वोग चीजे कितनी हमको याद हैं, और MCQ के तहट ये समझेंगे कि एक्जाम में कैसे question पूछे जाते हैं, एक्जाम में question पूछने का आयाम क्या होता है, तो आईए, आज हम MCQ क आयोग, इनके जो महत्यपूण और आपके एक्जाम के लिए संभावित प्रकार के वस्तोनिष्ट प्रसन है, प्रिलिम्स के point आप दियू से महत्यपूण है, तथा ऐसे questions एक्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनके वारे में हम जर्चा करेंगे, तो आईए, आज का हम पहला प्रसन देखते हैं, पहला प्रसन हमारा क्या है, तो पहला प्रसन ये है कि राष्टी अनुसूचित, राष्टी अनुसूचित, जाति आयोग का संबंध किस अनुचेत से है, अनुसूचित साथियो अनि है, ये printing mistake है, आप इसको ठीक कर लिजेगा, तो पहला question आप से option A कहता है, अनुचेत 338, option B कहता है, अनुचेत 338 A, और option C कहता है, अनुचेत 349 और D कहता है, अनुचेत 338 B, साथियो हमारा जो right answer होगा, जो सही answer होगा, वो राष्टी अनुसूचित जाति आयोग का, वो option A होगा, अनुचेत 338 में, राष्टी अनुसूचित जाति इसको कहते हैं इसमें जनजाती आयोग के बारे में चर्चा की गई है, किसके जनजाती आयोग, अगर इसी तरह हम देखें, उच्छे 338 B, तो इसमें OBC, OBC आयोग, अन्य पिछडा बर्ग आयोग के बारे में चर्चा की गई है, तो इस तरह हमने देखा, कि ऑप्सन, जो question number A ह question number 1 है उसका option A सही उत्तर होगा अगर हम इसको और थोड़ा बिस्तार में देखें तो इसका वर्णन भाग सोला में है 338 जो आर्टिकल है इसका वर्णन भारती संभिधान के भाग सोला में किया गया है अब हम देखेंगे next question अंगला प्रश्ण अंगला प्रश्ण क्या है आईए देखते हैं question number 2 कहता है कि किस संसोधन के तहत अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती आयोग को अलग-अलग कर दिया गया option a में कहता है नवासिवा संभिधान संसोधन, c में कहता है पचासिवा संसोधन और d में कहता है 46 संभिधान संसोधन के तहत साथियो जो इसका सहीं अंसर है जो इसका राइट अंसर है वो होगा अप्शन ए नवाशिवा संविधान संसोधन जो कभ हुआ 2018 में और इसी के तहत SCST अलग-अलग हो गए राश्टियन सूचित जाती आयोग और राश्टियन सूचित जनजाती आयोग जो पहले साथ में संस् थी उनका प्रथक करण हो गया वो अलग-अलग हो गए और हम इनकी स्थापना की बात करें तो 19 फरवरी 2004 को 19 फरवरी 2004 को इसकी स्थापना हुई राश्टियन सूचित जाती आयोग की इसी तरह अनसूचित जनजाती आयोग की भी स्थापना इसी समय की गई आईए हम अगले प्रेश्ट और निस्ट कोस्चन की और प्रेश्ट नमबर तीन कोस्चन नमबर त्री ये कहता है कि राश्टियन सूचित जाती आयोग के अध्यक्ष वा सदनसुख की नियुक्ति कौन करता है नियुक्ति के बारे में पूछ रहा है कि राश्टियन सूचित जाती आ समाजिक नाय येवम अधिकारिता मंत्राल है द्वारा साथियों जो इसका सही अंसर है जो इसका राइट अंसर है वह होगा उप्षण ए राष्ट पती जी को ये अधिकार है कि वह इनके अधक्ष सदस्यों की नियुक्ति करते हैं अब हम बढ़ते हैं अगले प्रस्जित की और आईए देखते हैं प्रस नंबर 4 Question number 4 ये कहता है कि राष्टियन सूचित जाती आयोग की सनरचना है राष्टियन सूचित जाती आयोग की सनरचना कैसी है उसके बारे में question पूछ रहा है आपके option A में कहता है कि एक अद्यक्ष एक उपाद्यक्ष एबं 5 अन्य सदस B में कहता है एक अद्यक्ष एक उपाद्यक्ष चार अन्य सदस और C में कहता है एक अद्यक्ष वा दो उपाद्यक्ष एबं 5 अन्य सदस और आपके option D में कहता है एक अध्यक्ष एक उपाध्यक्ष एवं तीन अन्य सदस होते हैं साथियों जो इसका सही एंसर है जो इसका राइट एंसर है अभी तक आप इसका पता कर पाए होंगे पता कर चुके होंगे option D जो इसका है वो राइट एंसर है क्योंकि हम जानते हैं कि एक अध्धक्च एक उपाध्धक्च एवं तीन अन्य सदस्ष होते हैं इस प्रकार ये कुल मिला के एक पांच सदस्षी निकाए है और अगर पांच सदस्षी है तो हम इसे बहु सदस्षी निकाए भी कह सकते हैं क्योंकि आपके एक्जाम में कई बा सदस्षी निकाय है इसमें कुल्विला के पांस सदस्ष होते हैं जिनमें एक अध्यक्ष एक उपाद्यक्ष वं तीन अन्य सदस्ष होते हैं आईए अब हम बढ़ते हैं आज के अंगले प्रस्ण की ओर प्रस नमबर 5 कोश्चन नमबर 5 कहता है कि राष्टियन सूचित जाती आयोग के अध्यक्ष वा सदस्षों के बेतन भत्ते किसके समान होते हैं जो राष्टियन सूचित जाती आयोग के अध्यक्ष वा सदस्षों को बेतन भत्ते दिये जाते हैं वो किसके समान होते हैं आईए ओप्सन Gantra假bab mahalekha Parikshak साथ ही जो इसका सही एंसर है जो इसका right answer है जब हमने class में पढ़ा था जब हमने detail class में चर्चा करी थी उस समय हमने इनके बारे में चर्चा की थी इनका जो वेतन भतय होते हैं वो होते हैं भारत सरकार के सचीब के समाद जो भारत सरकार के सचिवों को वेतन भत्ते दिये जाते हैं वही इनके अध्यक्ष सदस्य हों चाहे उपाध्यक्ष हों उनको भी इसी प्रकार का प्रापधान है और वो प्रापधान भारत सरकार के सचिव के समान है इसलिए question number 5 का option C सही उत्तर होगा अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रेशन की ओर और प्रेशन number 6 देखते हैं प्रेशन number 6 कहता है कि राश्टी अनुसूचित जात आयोक के अध्यक्ष हेवं सदस्यों का कारेकाल कितने वर्स का होता है कारेकाल के बारे में पूछ रहा है कि कितना कारेकाल इनका होता है किसका साथ यो इसका सही उस्तर होगा, जो इसका right answer होगा वो option C होगा क्योंकि इनका जो कारेकाल होता है वो 3 वर्सों का होता है अब हम आगे बढ़ते हैं अंगले प्रेशन की ओर और अंगला प्रेशन देखते हैं प्रेशन number 7 वह laughed सूचित जाति आयोक के अध्यक्ष का दर्जा प्राप्त है अध्यक्ष का जो दर्जा होता है वो किसके समान होता है इसके बारे में पूझा गया है जब भी आप question solve करें साथ ही हो जो की point है आप उनको underline करें और आप समझे क्योंकि कई वार हम अध्यक्ष लिखा है आप यहां कई वार सदस सोच के और answer देते हैं इसलिए कई वार ऐसी mistake हो जाते हैं गलतियां हो जाते हैं जब भी हम question solve करें उस समय जो की point है उनको underline कर लें जैसे कई वार question में आता है कि इन में से concern नहीं है और आप है मान के उत्तर लगा देते हैं और फिर उसका खाम्याजा हमें exam में भुगतना पड़ता है तो यह जो MCQ की series लाई गई है जो ऐसी practice कराये जा रहे हैं आपको तो इनसे यह तो पता चलता ह है कि exam में कैसे question आएंगे साथ में ऐसी गलतियों को सुधार करने का भी एक अफसर होता है तो बहरहाल अब हम question number 7 का option देखेंगे और answer देंगे किसके समान दर्जा प्राप्त है A में कहता है केंदरी cabinet मंत्री B में कहता है केंदरी राज्य मंत्री और C में कहता है भारत सरकार क सची साथियों D में कहता है इन में से कोई नहीं जो इनका दर्जा है जो इनका समानता है वो option A अध्यक्ष केंदरी cabinet मंत्री के समान दर्जा प्राप्त व्यक्ति होता है जो भी अध्यक्ष बनता है उसका दर्जा कैसा होता है उसकी post के समान होती है तो केंदरी cabinet मंत्री के सम का अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं अगला प्रश्ण क्वेश्चन नंबर नाइन क्वेश्चन नंबर नाइन ये कहता है कि राश्टियन सुचित जाती आयोक के करतब का वर्णन भारतिय संविधान के किस आर्टिकल में किया गया है इसके बारे में कुछ रहा है आपके option A में कहता है अनुच्छे 338 का सब आर्टिकल 5, B में कहता है अनुच्छे 338 का सब आर्टिकल 10, C में कहता है अनुच्छे 338 का सब आर्टिकल 4 और D में कहता है अनुच्छे 338 का सब आर्टिकल 6 जो इसका सही एंसर है जो इसका राइट एंसर है साती हो वो option A होग अनुच्छे 338 का साव आर्टिकल 5 में किसके बारे में इनके करतब्ब और कारियों के बारे में बात की गई है। अगर हम अधर ओप्सन के बारे में चर्चा करें। अनुच्छे 338 में कहा गया है कि एंगलो इंडियन के लिए भी आयोग समान रूप से कार करेगा। अनुच्छे 338 में कहा गया है कि ये अपनी कारवाई स्वभी निमित करने के लिए इसको अधिकार अनुच्छे 338 के तहद है और अगर हम 6 के तहद देखें तो राष्ट पती रिपोर्ट सदन में फेस करेगा इसके बारे में बात की गई है आईए अब हम आगे बढ़ते हैं नेस्ट कोस्टिन की ओर और अंगला प्रस्ण देखते हैं क्यों नमबर 10 प्रस नमबर 10 क्या कहता है प्रस नमबर 10 यह पूछ रहा है कि अपसे क्या पूछ रहा है तो हम नहीं है option देखे और सही उत्तर बताएं Caroline के इसका थीमें कहता है उत्तर प्रदेश प्रदेश नहीं है इसका जो रायट एंसर और अब हम आगे बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण की ओर और अंगला प्रस्ण देखते हैं Question number 11, Press number 11, क्या कहता है? Press number 11 कहता है कि राश्टियन सुचित जाति आयोक के संदर्व में असत्य कथन बताएं आप जो कथन सही नहीं है उसके बारे में बताएं इन option में से ऐसा कौन सा कथन है जो सही नहीं है उसके बारे में question आपसे पूछ रहा है आपके option A में कहता है आयोग अनुसूचित जातियों पर होने वाले अत्याचार या उत्पिरन के मामलों में स्वताह संग्यान से कारवाई कर सकता है B में कहता है आयोग अंगल भारती संगधाय के संग्धानिक संग्षण एवं अन्य विधिक संग्षण से संग्ध में जाच करेगा आपके option C में कहता है कि आयोग को किसी मामले या सिकायत की जाच के संदर में सिविल ने आले की सकती प्राप्त है और आपके option D में कहता है कि आयोग एक गैर संग्धानिक बहुस अदस्य निकाय है साथियों जो इनके उपर के तीनो कथन हैं चाहे कथन A के बारे में बात करें कथन B के बारे में बात करें और कथन C के बारे में बात करें ये तीनों कथन विलकुल सही है और आपका जो कथन D है ये गलत है और आपके question में गलत कथन के बारे में ही पूछा जा रहा है इसलिए अगर हम देखे question number 11 का जो सही उत्तर होगा वो होगा option D अब ये क्यों सही होगा इस कथन में ऐसी क्या गलती है तो हम उसके देख लेते हैं आयोग एक यहां लिखा हुआ है गैर संबैधानिक निकाए है साथ यो आयोग गैर संबैधानिक निकाए नहीं है जो हमारा राष्टियन सूचित जाती आयोग है वो एक सम्वैधानिक निकाय है और सम्वैधानिक निकाय क्यों है आप जानते हैं इसका भारतिय सम्विधान के भाग 16 के आर्टिकल 338 में बढ़न है तो ये एक प्रकार का गलत कथन यहां कहा गया है और गलत कथन के बारे में ह पूछ रहा है इसलिए इस कोश्चन का राइट एंसर ऑप्सण डी होगा अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण की ओर और क्या कहता है कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश राज जानुसूचित जाती आयोग की स्थापना कब की गई साथियों हम आप्सन देखेंगे और र जून 1995 साथियों जो इसका सही एंसर है जो इसका राइट एंसर है वो क्या होगा अप्सन बी 29 जून 1995 को स्थापना की गई मध्य प्रदेश राज जानुसूचित जाती आयोग की अब हम बढ़ते हैं आज की अंगले प्रस्ण की ओर और क्वेश्चन नंबर 13 प्रस नंबर 13 के रहा है मध्य प्रदेश राज्य उनसूचित जाती आयोग का पदेन सदस्व कौन होता है मध्य प्रदेश जिकात विकास ड कविधान-सभाव में बिविभाग आदिम जाती कल्यान विभाग का ध्यक्ष और D में कहता है मुख्य सचिव साथियो जो इसका सही अंसर है जो इसका राइट अंसर है उप्शन A होगा अनसूचित जाती विकास आयोग के आयोगत ही इसके पदेन सदस्य होते हैं राज्य अनसूचित जाती आयोग मध्य प्रद सूचित जाती आयोग की स्थापना किस अधिनियम के तहत की गई इसकी स्थापना किस अधिनियम के तहत की गई कह रहा है मद्य प्रदेश राज जन सूचित जाती आयोग अधिनियम 1995 B में कहता है मद्य प्रदेश राज जन सूचित जाती आयोग अधिनियम 1999 C में कहता है मद्ध्य प्रदेश राज्यन सूचित जाति आयोग अधिनियम 1997 जो इसका सही उत्तर है जो इसका राइट एंसर है वो अप्शन ए होगा क्योंकि मद्ध्य प्रदेश का जो राज्यन सूचित जाति आयोग है वो इसी अधिनियम के तहट लाया गया किस अधिनियम के तहट जो अधिनियम आया 1995 में इसलिए question number 14 का जो right answer है जो सही उत्तर है वो option A होगा अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रसंद की ओर next question question number 15 question number 15 ये कहता है कि मद्धिप्रदेश का जो अनुसूचित जाती आयोग के अध्धक्ष एवं सदस्यों की निवक्ति कौन करता है जो मद्धिप्रदेश का राज्य नुसूचित जाती आयोग है वहाँ जो अध्धक्ष सदस्यों होते हैं उनकी निवक्ति आखिरकार कौन करता है A में कहता है राज्य पाल B option में कहता है राज्य सरकार और D में कहता है केंदर सरकार तो जो इसका सही उत्तर है जो इसका right answer है क्योंकि हमने class में इसके बारे में विस्तार से चर्चा करी थी इसलिए ये आप question कर पा रहे होंगे मैं ऐसे उमीद करता हूँ और आप करी पा रहे होंगे क्योंकि आपकी practice है इसका option C होगा, राज्य सरकार इसका सेहाँतर होगा, राज्य सरकार ही अध्यक्षेवन सदस्यों कि निविक्टी करती है अध्यक्ष और सदस्यों कि निविक्टी का काम क्यों करता है संबंदित राज्य का राज्य सरकार आईए अंगला question देखते है, next question प्रस नंबर 16 ये कहता है कि बरतमान में मध्य प्रदेश राज जन सूचित जाती आयोग के अध्यक्षे कौन है आपके option A में है आनन नहिरवार B में कहता है राम संकर कठेरिया C में कहता है बिजय सामपला और D में कहता है भूपेन सिंग आरे साथियों जो इसका सही एंसर है जो इसका राइट एंसर है option D होगा भूपेन सिंग आरे जी को क्या बनाया गया है मध्य प्रदेश राज जन सूचित जाती आयोग का अध्यक्ष अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण की ओर और देखते हैं प्रस नंबर 17 question number 17 में क्या कहता है question number 17 ये कहता है कि एनुछे 338 टू के अंतरगत वर्णित है क्या वर्णन किया गया है कथन दो में कहता है आयोग में एक अध्यक्ष एक उपाध्यक्ष वगरता है इसमें पूछ रहा है कि क्या केवल कथन एक सही है B में कहता है केवल दो सही है और C में कहता है दोनों सही है D में कहता है इनमें से कोई सही नहीं है साथियों जी ये दोनों कतन है वो दोनों सही है इसलिए option C इसका right answer होगा option C इसका सही उत्तर होगा क्योंकि आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष वा सदस्यों की सेबा सरते इन्य धरन का काम कौन करता है राश्ट पती जी करते हैं और इनकी सनरचना की बारे में हमने बात तरी ही कि इनमें एक अध्यक्ष एक उपाध्यक्ष वा तीन सदस्यों होते हैं इस प्रकार से कुल मिल आयोग के संदर्व में सत्य कथन बताईए और कथन ये कहता है कि आयोग में एक अध्यक्ष दो असास की सदस्य तथा दो सचिव होते हैं। दूसरा कथन है कि आयोग में कम से कम दो सदस्य अनुशुचित जाद के होंगे। साथियों, जो इनमें कथन ए है, कथन पहला है, कथन पहला गलत है, और कथन दूसरा सही है, आप से सही कथन के बारे में question पूछ रहा है, इसलिए आप का option भी सही होगा, इसमें कहा गया है कि केवल दो कथन सही है, इसलिए इनमें से कथन दूसरा सही है, क्योंकि आयोग में कम से कम दो सदस्यों का होना ऐसी जाती से अनसूचित जाती से होना आवश्यक है आईए बढ़ते हैं अंगले प्रश्ण की ओर और कोश्चन नमबर 19 क्या कहता है कि राश्टी अनसूचित जाती आयों को निम्न में से कौन सी सक्तियां प्राप्त हैं और के आपसन ए में कहता है दीवानी नयाले बी में कहता है सिकंड में कहता है रिकार्ड मांगने की तीसरे में कहता है जाच करने की और चोथे में कहता है अप राधिक नयाले की सक्ति इनका जो सही उत्तर होगा जो इसका राइट एंसर होगा वो आप बताएं कूट के हिसाब से कूट A में कहता है कि क बढल 1 2 एबं 3 शाथियों जो इसका सही एंसर है जो इसका राइट एंसर है वो option D होगा क्योंकि कथण 1, कथण 2 और कथण 3 ये 3 हैं आयोग को दीवानी नयाले, सिविल नयाले की सकती प्राप्त होती है, वो रिकार्ड मगवा सकता है कहीं से, और जाच करने की सकती भी आयोग के पास होती है, लेकिन अपराधिक नयाले की सकती आयोग धारित नहीं करता, आयोग के पास नहीं है, इसलिए जो इसका सही उत्तर ह होगा जो इसका राइट एंसर होगा वो होपाउएटी होगा क्योंकि इसमें एविध में कगाया है कि केवल 12 थीन कतं सही है अब हम बढ़ते हैं अंगले पोड़ क्लावा और नेस्ट कोस्टेन क्या है देखें नश्कोस्टेन को कोश्चन नमबर 20 क्या कहता है कि राश्टियन सूचित जाती एवं जनजाती आयोग का गठन किस संवैधानिक संसोधन के तहत किया गया वह कौन सा संवैधान संसोधन हुआ जिसके तहत राश्टियन सूचित जाती एवं जनजाती आयोग को एक संवैधानिक दरजा प्राप् संब्सक्राइक राइट सब्सक्राइएF में गया शम्भधानिक दर्जा देकलानी ऊपषित इंगलेपना की औरναटी व요 Question number 21 में देखते हैं कि Question number 21 क्या पूछ रहा है Question number 21 कहता है कि निमने में से कौन राष्टी एनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष नहीं रहा इन में से ऐसा कौन सा बेक्ती है जो राष्टी एनुसूचित जनजाति का कभी भी अध्यक्ष नहीं रहा आपके option A में है सूरजभान, B में है कुमर सिंग, C में है रामे स्वरु राव और D में है उर्मिला सिंग जो इसका सही एंसर है, जो इसका राइट एंसर है वो option A होगा क्योंकि सूरजभान कभी भी आयोग के अध्यक्ष नहीं रहें साथियों, आपने अगर previous year question paper देखा होगा तो आपको ये पता होगा की आयोग नहीं को लेकर question पूछता है उनमें चाहे आपके लोकसेवा आयोग के अध्यक्षों की बात हो, चाहे राज्यपाल हो, चाहे मुक्ष मंत्री हो अलग अलग जो सम्मेधानिक संस्थाएं हैं, जो आयोग हैं, इनके अध्यक्षों के बारे में ऐसे question पूछता है आयोग, वो इनमें से पूछ लेगा कि कौन सा अध्यक्ष नहीं रहा इसलिए आप इनकी लिस्ट एक बार उठा के सरसरी निगास से जरूर देखके एक्जाम देने जाएं तो यहाँ जो question number 21 के right answer होगा, option A बाकी B, C और D में जिनका नाम दिया गया है, चाहे कुमर सिंग जी हो, रामिस्वरुराव जी हो, उर्मिला सिंग जी हो यह कभी ना कभी आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं, राश्टी अनसूचित जनजाती आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं, इन्हें पूछ रहा है कौन से नहीं रहें, तो सूरज भान जी नहीं रहें, इसलिए option A का सही उत्तर होगा, option A का right answer होगा अब हम बढ़ते हैं, अंगले प्रस्ण की हो, अब हम देखते हैं question number 22, प्रस नंबर 22, प्रस नंबर 22 में है, राश्टी अनसूचित जनजाती आयोग के अन्य सदस्यों की नियुक्ति इन में से किसके द्वारा की जाती है, जो अन्य सदस्यों होते हैं, राश्टी अनसूच जनजाती आयोग का अध्यक्ष, और C में कहता है केंदर सरकार, और D में कहता है संसद, जो इसका सही उत्तर होगा, जो इसका राइट अंसर होगा, वो अप्शन A होगा, क्योंकि राश्ट पती ही इनके अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति करते हैं, राश्टी अनसूचित जनजाती आयोग की, अब हम आगे बढ़ते हैं, कोश्टन नमबर 23, नश्ट कोश्टन, कोश्टन नमबर 23 कह रहा है कि इनमें से किस राज्ज में जनजातियों के कल्यान के लिए एक मंतरी का प्राबधान किया गया है, इनमें से कौन से राज्ज है, जिनमें जनजातियों क के हिसाब से आपको उत्तर देना है कोट क्या है आई ये देख लेते हैं पहले में कहता है कि केवल सभी राज्यों हो चाहे जहर चतीस घड़ चाहे मद्रफेस हो और चाहे उडाज्यों में क्या है जनजाति कल्याण के लिए एक मंत्री न्यूक्त करने का राबधान किया गया है ऐसा बात की गई है इसे बारे में कहा गया है अब हम देखें next question question number 24 question number 24 कहता है राष्टियन सूचित जनजाति आयोक का छेतरी कार्याल नहीं है नहीं हैं छेतरी कार्याले किसका? राष्टियन सुचित जनिजात या योक का आपके option A में कहता है राची B में कहता है भोपाल C में कहता है देहरादून और D में कहता है जैपूर जो इसका सही अंसर है जो इसका right answer होगा वो होगा option C क्योंकि देहरादून में इसका कोई भी छेत्री कार्याले नहीं है राची में है, घोपाल में है, जैपुर में है आप से पूछ रहा कहां नहीं है तो देहरादून में नहीं है इसलिए question number 24 का right answer क्या होगा option C, देहरादून इसका सही उत्तर होगा अब हम बढ़ते हैं, अंगले प्रेशन की ओग next question है आपका 25 प्रस नंबर 25 इनमें से किस एक आयोग को संबैधानिक दरजा प्राप्त है संबैधानिक दरजा प्राप्त इनमें से कौन सा आयोग है A में कहता है राश्टी मानवाधिकार आयोग आपके B में कहता है नीती आयोग और C में कहता है महिला आयोग और D में कहता है राश्टी अनसूचित जनजाती आयोग तो इनमें आप जानते हैं कि option D सही होगा राश्टी अनसूचित जनजाती आयोग एक प्रकार से संबैधानिक दरजा प्राप्त है और अगर इसकी हम बात करें तो संबीधान के भाग सोला में संबीधान के भाग सोला और अनुच्छेद जो है अनुच्छेद 338 का में इसका वर्नन किया गया है राश्टियन सूचित जनजात आयोग का अब हम आगे पढ़ते हैं अगला प्रस इसका उत्तर आप समझ गए कि इसका उत्तर क्या होगा राश्टियन सूचित जनजात आयोग अब हम अगला कोश्चन देखते हैं प्रस नमबर 26 26 कहता है कि राश्टियन सूचित जनजात आयोग में अध्यक्ष समेत कुल कितने सदस्य होते हैं अध्यक्ष को मिला करके कुल कितने सदस्य होते हैं आयोग में A में कहता है 5, B में कहता है 4, C में कहता है 3 और D में कहता है 7 साथियो जो इसका सही उत्तर होगा राष्टियन सुचित जनजाती आयोग में अध्यक्ष समेथ कुल कितने सदस्य होते हैं तो वो पांच सदस्य होते हैं, इन में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, और तीन अन्य सदस्य होते हैं, इस प्रकार से ये पांच सदस्य निकाय है, और एक बहुत सदस्य निकाय है, अब हम बढ़ते हैं, question number 27, next question है, प्रस number 27, इसको देखें, कहता है कि राष्टियन सुचित जनजाती आयोग के कारियों में इन में से कौन सा कार्य सामिल नहीं है, इन में ऐसा कार्य लिखा गया है, जो राष्टियन सुचित जनजाती आयोग में सामिल नहीं है, A में कहता है जनजातियों को प्राप्त संवैधानिक संरक्षन की समिक्षा B में कहता है जनजातियों के अधिकारों के हनन की इस्थिती की जाच करना C में कहता है जनजातियों के बिरुद्ध अपराध की इस्थिती में अपराधिक नयाले की सक्ती और D में कहता है राज्ट पती को जने जाती है मामलों का प्रतिवर्स प्रतिवेदन सौपना इन में जो कार है option C ये नहीं है आयोक के कारिछेत्र के अंतरगत क्योंकि इसमें कहा गया है कि अपराधिक नयाले की सकती तो अपराधिक नयाले की सकती आयोग के पास नहीं होती बाकि चाहे option A, चाहे option B और चाहे option D की बात करें ये तीनों का धन सही है तीनों कार आयोग करता है तीनों कारें को करने की सकती आयोग के पास है इनमें कौन सा कारे सामिल नहीं है तो option C's का सही उत्तर होगा, option C's का right answer होगा अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण की ओर और देखते हैं question number 28 question number 28 में क्या कह रहा है कि मध्य प्रदेश, राज जन सूचित, जन जाती, आयोग, अधिनियम किस बर्स पारित किया गया आपके option है 1993, B में है 1995, C में है 2000, और D में है 2007, जो इसका सही उत्तर होगा, जो इसका right answer होगा ये साधारान सा प्रस्ण है, अभी तक में आप इसका answer जरूर अपनी दिमाग में बैठा लिये होगे option B इसका सही उत्तर होगा, 1995 में क्या किया गया, मद्य प्रदेश, राज, जन सूचित, जन जाती, आयोग, अधिनियम पारित किया गया और इसी के तहत फिर अंसूचित, जन जाती, आयोग की स्थापना की गई थी, और वो कब हुआ 1995 में अब देखते हैं, अंगला प्रश, question number 29, question number 29 कहता है, question number 29 कहता है, कि मद्य प्रदेश, राज, जन सूचित, जन जाती, आयोग के अधिक्ष, यवं सदस्यों की पदावधी कितनी होती है, इनका कारिकाल के बारे में कहरा है, question है, कि इनका कारिकाल कितना होता है, अ में है दो बर्स, बी में है तीन बर्स, और सी में है पांच बर्स, और डी में कहता है, कि निर्धारित नहीं है, लेकिन साथ ही हो ये निर्धारित कारिकाल है, तीन बर्स का इनका कारिकाल होता है, राज्टियन सूचित, जन जाती, आयोग के अधिक्ष की बात करे, चाहे सद सिखी बाद करें अब हम देखेंगे अगला प्रस्ट कोश्चन नमबर 30 प्रस्ट नमबर 30 प्रस्ट नमबर 30 मध्यप्रदेश राजजन सूचित जनजाती आयोग को इन में से कौन सी सक्ति प्राप्त नहीं है कोश्चन उसके बारे में पूछ रहा है आयोग के पास दंदात्मक कारवाई करने के लिए दंड देने की सक्ति नहीं है बाकी जो ये तीनों कथन सही है आप से ये पूछ रहा है कि इन में कौन सी सक्ति प्राप्त नहीं है तो आप बताएंगे option D इसका सही उत्तर है दंडात्मक कारवाई करने की सकती आयोग के पास नहीं है अब हम बढ़ते हैं अंगले प्रस्ण की ओर और next question देखते हैं question number 31 question number 31 कहता है मद्रप्रदेश राज जनुसूचित जात यायोग को मद्रप्रदेश के गजट में कब प्रकासित किया गया कब प्रकासित हुआ उसके बारे में question पूछ रहा है A में कहता है 24 मई 1995 B में कहता है 24 जून 1995 C में कहता है 29 जून 1995 D में कहता है 29 मई 1995 जो इसका सही उतर होगा साथ ही जो इसका राइट एंसर होगा आप जानते हैं कि 29 जून 1995 को क्या हुआ ये गजट में मद्ध्य प्रदेश के पारित हुआ मद्ध्य प्रदेश राजजन सूचित जाती आयोग अब हम बढ़ते हैं अगले प्रेस्ट की ओर और प्रेस्ट नंब के बारे में आपसे कोश्चन उच रहा है एमें कहता है आयोग के अध्यक्षवा सधस्यों की बेतनभत्ते तथा सेबा सर्तों का निर्धारन राज्य सरकार करती है ठीक बात है दूसरे में कहता है आयोग अपना वारशिक प्रतिवेदन राज्य सब्सक्राइब को इसलिए कथन केवल एक सई होगा ऑप्शन इसका राइट एंसर होगा अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की ओर क्वेश्चन नमबर 33 कहता है कि राश्टी अनसूचित जनजात के छेत्री कार्याले की रूप में कौन सुमेलित नहीं है इन में से जो सुम सब्यास्ट नहीं क्यों के राइट नहीं हैं और के उप्सन एही गलत है क्योंकि मद्य प्रश्ण का जो जणनजाति का छेत्री कार्याले 한 वह कहां है वो बरतमान में भोपाल में है और यहां मंडला लिखा हुआ है आप से गलात सुमेलित के बारे में पोच रहा था तो अपसन एसका सही उत्तर होगा बाकि यह तीनों सुमेलित हैं चाहे उडिसा भुमनेस्वर की बात करें में घाले सिलांग की बात करें और राजस्थान जैपुर की बात करें इनके जो अनसूचित जनजातियों के छेत्री कार्याले हैं वो यहीं है और मद्र प्रदेश का जो छेत्री कार्याले हैं अनसूच जिसीध जन्जात आयोग के अध्धक्षेवं सदस्यों को अधिकतम कितने वारं तक कारिकाल में है तो उससे दुबारा भी नियूग्ट किया जा सकता है तो कितनी वारं हो सकता है उसके बारे में कुछेद पूछ रहा है और कियो एक बार बिम्मे Kelly केवल 2 और C में है केवल 3 और D में कहता है कितनी भी वार नियुक्त किया जा सकता है जो इसका सही उत्तर होगा जो इसका राइट अंसर होगा ऑप्शन B होगा क्योंकि आयोग के चाहे अद्धक्च उहों इनको अपने कारिकाल में जो बरतमार में अगर हम एक्जांपल के तोर पर देखें कि अगर कोई अभी कारिकाल में है तो एक वार और नियुक्त हो सकता है बाकि दो बार से जादा नियुक्त नहीं हो सकता कोई भी अध्यक्च या सदस इसलिए 34 का ऑप्शन B सही अंसर होगा और इसमें केवल 2 बार के ही नियुक्ती का राबधान है अब हम मध्यप्रदेश सरकार में जनजाती मंतरी कौन है इसके बारे में आप से कोश्चन पूछा गया और हमने बताया कि जनजाती मंतरियों के लिए मध्यप्रदेश सरकार में भी ये प्राबधान है मध्यप्रदेश के लिए भी ये कहा गया है कि यहां एक अनिवारी रूप से जिन जाती मंत्री की निपती होगी तो बर्दवाने वे जिन जाती मंत्री कौन है A में अगर बात करें तो हिमर्ति देवी B में कहता है राम बाई C में कहता है मीना सिंग और D में कहता है ओमकार सिंग मरकाम साथ ही जो इसका सही अंसर है जो इसका right answer है वो option C होगा सूस्री मीना सिंग जी क्या है इस समय जिन जाती है कल्यान मंत्री है मध्यप्रदेश की सरकार में मध्यप्रदेश सरकार की जिन जाती ही मंत्री कौन है मीना सिंग जी और ये मानपुर से सायद विधायक है आप एक बार इनके विधान सभा के बारे में चेक कर लीजेगा fact जहां तक मुझे याद है मानपुर ही इनका विधान सभा छेत रहे इस तरह साथियो आज हमने पढ़ा democrater, mcq के बारे में हमने राष्ठिय अनसूचित जात, राष्ठिय अनसूचित जन जात और उसके बाद हमने मध्ध्य पृदेश के अनसूचित जात और जनजात के जो महत्तपूर mcq थे और जो आपके teasing के लिए उनके बारे में हमने चर्चा करी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन question answer session के तहट, इस MCQ series के तहट ये समझ पा रहे होंगे, कि किसी भी topic को पढ़ने के बाद जब हम question solve करते हैं, तो हमको ये पता लगता है कि question कैसे आते हैं exam में, तो exam में question आने का pattern आपको समझ आ रहा होगा, और हमारा प्रयाज भी यही है कि आप exam देने जाने से पहले, इन सब चीजों से prepare रहें, तयार रहें कि exam में इस topic से ऐसे question पूछे जा सकते हैं, तो आज के लिए इतना ही, आज हमने MCQ पढ़ा, उसके पहले की class में हमने detail में इन सब आयोगों के बारे में चर्चा की थी, अब हम मिलते हैं अंगले topic के साथ, unit 10 का जो अंगला आयोग है, उसके बारे में हम अंगली class में चर्चा करेंगे, आप जुड़े रहें competition community की team के साथ, और अपनी तयारी को और बहतर बनाते रहें, आपका बहुत बहुत धन्दवाद, और competition community से आप जुड़ें, और अपनी तयारी को और बहतर बनाएं, आपका पूना है एक बार बहुत बहुत धन्दवाद,